स्वागत है आपका फिर से DU GEMOLOGY के इस एजुकेशन प्रोग्राम में। Synthetic diamond के बारे में तो आपने सुना होगा, जिसके कई नाम हैं। इसे Lab-Grown Diamond भी कहा जाता है, man-made diamond भी कहा जाता है, cultured diamond भी कहा जाता है। Synthetic diamond को पहचानना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है, ऐसा कहते हैं। लेकिन क्या सच में ये नामुमकिन है? नहीं, नामुमकिन नहीं है। आपको आई लूप के माध्यम से ही Synthetic diamond पहचानना मैं सिखा दूंगा, लेकिन कुछ कंडीशंस के साथ। वो कंडीशंस क्या है हम आगे समझेंगे। ये वीडियो है Synthetic diamond को कैसे हम आई लूप के माध्यम से पहचानें। अपने ऑफिस में बैठ के साधारण instruments के माध्यम से हम Lab-Grown Diamond को कैसे पहचानें। मैं कभी Synthetic diamond कहता हूं, कभी Lab-Grown Diamond कहता हूं। ऐसा क्यों? क्योंकि Synthetic diamond को कई नामों से पुकारा जाता है। Synthetic diamond, lab grown diamond, man made diamond, ये तीन इसके सबसे फेमस नाम है। आज के डेट में सबसे ज्यादा इसको लैब ग्रोन मतलब कि लेबोरेटरी में ग्रो किया गया हीरा, Lab-Grown Diamond के नाम से पुकारा जाता है, बोला जाता है। एक और चलित लैंग्वेज है इसका, जिसे कहते हैं सीवीडी। कई लोग लैब ग्रोन नहीं समझते, सीवीडी समझते हैं। तो इस वीडियो में हम समझेंगे सीवीडी क्या है, HPHT grown diamond क्या है, कैसे ये cubic zirconia moissanite से अलग है, क्यों हम इस Lab-Grown Diamond को पहचान नहीं पाते हैं और अगर पहचान पाए तो कैसे पहचान पाएंगे। Synthetic diamond, जब भी हम Synthetic diamond की बात करते हैं तो सबसे पहले दिमाग में आता है moissanite. कई लोग moissanite से Synthetic diamond को जोड़ देते हैं। नहीं, moissanite अलग चीज है, Synthetic diamond अलग चीज है। कभी भी कभी भी हम moissanite को या cubic zirconia को, जो कि Diamond के सबसे क्लोज Simulants हैं, इनको Diamond में नहीं गिनते। moissanite अपने आप में अलग चीज है, cubic zirconia अपने आप में अलग चीज है, Synthetic diamond अपने आप में अलग चीज है और natural diamond ये अलग है। ठीक है, हम पहले ये समझते हैं कि कैसे Synthetic diamond और natural diamond एक जैसे होने के बावजूद भी एक नहीं है, और कैसे cubic zirconia और moissanite एक जैसा दिखता तो है लेकिन वो अलग, बहुत ज्यादा अलग है। देखिए, मैं आपके सामने चार्ट शो कर रहा हूं। इस चार्ट में आप देख रहे हैं लेफ्ट हैंड साइड में मैंने प्रॉपर्टीज लिखी हुई है natural diamond की, इसके बाद है Synthetic diamond की प्रॉपर्टीज, फिर cubic zirconia के प्रॉपर्टीज और moissanite के प्रॉपर्टीज सबसे राइट हैंड साइड में। आप जब इस प्रॉपर्टीज को देख रहे हैं तो आप देख रहे हैं कि natural diamond के प्रॉपर्टीज और Synthetic diamond के प्रॉपर्टीज बराबर हैं, सेम है। वहीं cubic zirconia या फिर moissanite के प्रॉपर्टीज ही अलग है। अगर मैं केमिकल कंपोजिशन की बात करूं, natural diamond और cubic zirconia ये दोनों अलग-अलग वस्तु हैं, लेकिन natural diamond और Synthetic diamond, जिसको हम Lab-Grown Diamond भी कहते हैं, ये दोनों ही कार्बन से बनते हैं। Cubic zirconia zirconium oxide से बनता है और moissanite सिलिकॉन कार्बाइड से बनता है। मतलब इनका जो मेन, जो सरल लैंग्वेज में कहें कि जिस मसाले से बनते हैं वो मसाला ही अलग है।
ठीक है, Diamond, natural diamond और synthetic diamond दोनों ही कार्बन से बनते हैं। अच्छा, इन दोनों की हार्डनेस भी सेम है। natural diamond की हार्डनेस भी 10 है और synthetic diamond की हार्डनेस भी 10 है। वहीं Cubic zirconia की साढ़े आठ और moissanite की सवा नौ के आसपास की है। मतलब कि अगर मैं घिस कर चेक करना चाहूंगा तो मैं घिस कर चेक नहीं कर सकता। अगर मेरे हाथ में एक Cubic zirconia है वो घिस जाएगा, moissanite है वो भी घिस जाएगा, लेकिन अगर मेरे हाथ में एक synthetic diamond है और मैं कस के रगड़ता हूं, कस के घिसता हूं, दबा के घिसता हूं, फिर भी वो नहीं घिसेगा, जैसे कि natural diamond नहीं घिसता है। तो आप घिस के पहचान नहीं सकते। अगर वजन से पहचानने की कोशिश करूं तो भार से, इन में भार में भी सेम है। natural diamond का और synthetic diamond का भार सेम है 3.52। वहीं Cubic zirconia का भार बहुत ज्यादा होता है, ये हैवी होता है। कितना है अप्रॉक्सीमेटली ऑन एन एवरेज मैं 5.80 के आसपास करता हूँ। वहीं moissanite थोड़ा सा हल्का होता है, बहुत आसपास है Diamond जैसा, बट ये भी हल्का होता है, हल्का सा फर्क है। मैं ये आपको मेन फोकस करवाना चाहता हूं कि Cubic zirconia moissanite का भार अलग है natural diamond और synthetic diamond दोनों से ही, मतलब भार से भी पहचान नहीं सकते। डिस्पर्जन, डिस्पर्जन का मतलब मैंने पहले भी आपको वीडियोस में समझाया हुआ है, सतरंगी कलर दिखना। तो डिस्पर्जन वैल्यू भी natural diamond synthetic diamond का सेम है, लेकिन Cubic zirconia का ज्यादा है। मतलब कि Cubic zirconia में आपको सतरंगी कलर थोड़ा ज्यादा नजर आएगा, moissanite में और ज्यादा नजर आएगा। एक और है ऑप्टिक कैरेक्टर। moissanite को हम डीआर से पहचान सकते हैं, डबल रिफ्रैक्शन है ना, moissanite एक डीआर स्टोन है। वहीं synthetic diamond और natural diamond दोनों एसआर है, सिंगल रिफ्रैक्टिव है। कई प्रॉपर्टीज होती हैं, मैं बेस, मैं सिर्फ मेन मेन बेसिक प्रॉपर्टीज की बात आपको समझाता हूं। अभी चार्ट को देख के समझ ही रहे हैं कि प्रॉपर्टीज के माध्यम से कोई भी जेमोलॉजिस्ट या कोई भी ज्वेलर, कोई भी ग्राहक इसको अलग नहीं कर सकता। प्रॉपर्टी सेम है, तो फिर पहचानेंगे कैसे? मेन तो पहचान प्रॉपर्टीज ही होती है, तो फिर हम पहचानेंगे कैसे? जी हाँ, पहचानेंगे कैसे, इस वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा। लेकिन उससे पहले हमें समझना पड़ेगा ये synthetic diamond असल में है क्या, ये है क्या, कैसे बनता है। देखिए, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे दूं पहले synthetic diamond का, बहुत ज्यादा डीप नहीं जाऊंगा। 1950s के आसपास synthetic diamond बनना शुरू हो गया था। रशिया में किसी कंपनी ने इसको बना दिया था सबसे पहले, ऐसा अनऑफिशियल सुनने को आता है, लेकिन उन्होंने अनाउंस नहीं किया था। सबसे पहले ऑफिशियली जनरल इलेक्ट्रिक नाम की जो कंपनी है उन्होंने ऑफिशियली अनाउंस किया कि हमने synthetic diamond बना दिया है 1950s के आसपास, 1952 के आसपास। उस वक्त जब synthetic diamond को ग्रो किया गया था तो बहुत छोटे कण ग्रो किए गए थे और हल्की क्वालिटी, क्वालिटी बहुत हल्की थी, मतलब उनको हम ज्वेलरी में इस्तेमाल नहीं कर सकते थे और कॉस्टिंग बहुत ज्यादा आया करता था। जिस टेक्नोलॉजी से synthetic diamond को बनाया गया था उसका नाम था HPHT, high pressure high temperature. मतलब कि HPHT एक तरीका है जिस तरीके से synthetic diamond को ग्रो किया जाता है, बनाया जाता है।
समय गुजरता गया, टेक्नोलॉजी और अच्छी होती गई, मशीन पहले बहुत बड़ा हुआ करता था, छोटा होने लगा, कॉस्टिंग भी कम होने लगी और धीरे धीरे Diamond को और बड़ा भी बनाया जाने लगा। क्वालिटी भी सुधरने लगी, सुधरने लगी, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं कि वो ज्वेलरी में अभी भी इस्तेमाल किया जाने लगे। तो synthetic diamond को बहुत ज़्यादा पैमाने पे इंडस्ट्रीज में यूज किया जाने लगा। जैसे जैसे समय गुजरता गया, एक और टेक्नोलॉजी सामने आई जिसका नाम है CVD, केमिकल वेपर डिपोजिशन। मतलब कि अब synthetic diamond को दो तरीके से ग्रो किया जाने लगा। पहले तरीके का नाम क्या है? HPHT grown, और दूसरे तरीके का नाम क्या है? CVD grown. इसीलिए मार्केट में कई लोग CVD CVD बोलते हैं, लेकिन एक्चुअली synthetic diamond सिर्फ CVD से नहीं बनता। CVD grown और HPHT grown, इन दोनों तरीके से synthetic diamond को बनाया जाता है। इसीलिए जब आगे चल के इसी वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा कैसे हम synthetic diamond को पहचाने, तो आपके दिमाग में होना चाहिए कि CVD grown diamond अलग तरीके से पहचाना जाएगा, HPHT grown अलग तरीके से पहचाना जाएगा। चलिए, यहां तक तो मैं आपको समझाने में कामयाब रहा। आगे आपको समझाता हूं HPHT grown का कुछ और फंडा। देखिए, इससे पहले मैं आगे बढ़ूं, थोड़ा सा नॉलेज आपको और लेना पड़ेगा HPHT के बारे में। ये high pressure high temperature HPHT के बारे में मार्केट में कुछ और भ्रांतियां हैं, उन भ्रांतियों को पहले हम समझते हैं। HPHT machine से दो काम किए जा सकते हैं। एक तो synthetic diamond को ग्रो किया जाता है, synthetic diamond बनाया जाता है, और दूसरा टाइप 2A brown diamond को प्रोसेस किया जाता है, उनके कलर को व्हाइट कर दिया जाता है। जो ब्राउन Diamond होते हैं, एलबी Diamond होते हैं, उनको प्रोसेस करके उनके कलर को एनहांस कर दिया जाता है, उनको व्हाइट बनाया जाता है। इन प्रोसेस के बारे में बहुत डीपली इस वीडियो में मैं नहीं जाऊंगा। सिर्फ आपको ये समझना जरूरी है कि जब भी मैं कहूं HPHT grown diamond, इसका मतलब कि आपके हाथ में एक synthetic diamond है, और जब मैं आपको ये कहूं कि आपके पास एक HPHT processed diamond है, तो ये समझ लीजिए कि आपके हाथ में एक ऐसा Diamond है जो सिंथेटिक भी हो सकता है, नेचुरल भी हो सकता है, लेकिन उसके कलर को व्हाइट कर दिया गया है। थोड़ा सा टेक्निकल है, नहीं समझ में आया, मैं इसको हल्का सा एलाबोरेट कर देता हूं। HPHT grown मतलब हो गया हीरे को बनाया जाना, तैयार किया जाना, ग्रो किया जाना, डेवलप किया जाना, मैन्युफैक्चरिंग किया जाना, समझ लीजिए सिंपली। और HPHT process का मतलब हो गया कि पहले से हीरा बना हुआ है, वो हीरा नेचुरल भी हो सकता है, वो हीरा सिंथेटिक भी हो सकता है। लेकिन जब हम हीरे को कैटेगराइज करते हैं, उसको टाइप्स में कैटेगराइज करते हैं, type 1, type 2, 1A, 1B, 2A, 2B और भी कैटेगरीज होते हैं। अभी इस वीडियो में उन टाइप्स के बीच डिटेल में नहीं जाऊंगा। तो टाइप 2A category के जो Diamond होते हैं, टाइप 2 उसमें से A, 2A, 2B, 1A, 1B, चार कैटेगरी हो गए, जिसमें से 2A category के Diamond को अगर वो एलबी में है, ब्राउन में है, उनको व्हाइट में कन्वर्ट किया जाता है। ये जो प्रोसेस है इसको कहते हैं HPHT processed diamond. तो HPHT processed diamond क्या हुआ कि ऐसा Diamond जो कि पहले ब्राउन था उसको व्हाइट में कन्वर्ट कर दिया गया। तो अभी HPHT grown, HPHT process, market में कई लोग HPHT grown और HPHT process में कंफ्यूज हो जाते हैं, इसलिए थोड़ा सा इलेबोरेट करने की जरूरत है यहाँ पे HPHT। तो हमेशा इसलिए मैं HPHT सिर्फ HPHT शब्द नहीं बोलता, मैं HPHT के साथ HPHT grown शब्द का भी इस्तेमाल करता हूँ, HPHT grown. तो चलिए अब वीडियो को आगे बढ़ाता हूं और समझते हैं CVD grown और HPHT grown.
इस वीडियो में मेरे साथ जुड़े रहने के लिए आपका धन्यवाद। पार्ट टू में हम समझेंगे कैसे हम natural diamond और synthetic diamond को सिर्फ आई लुक के माध्यम से ही पहचान सकते हैं।